नमस्कार दोस्तों, आप सबका मेरे इस चैनल पर स्वागत है और इस वीडियो में भी स्वागत है। इस वीडियो में हम देखेंगे प्रयत्नों की निरंतरता क्यों आवश्यक है और कितनी आवश्यक है। तो स्टे ट्यून, वीडियो अंत तक देखिए, आपको इस वीडियो से मोटिवेशन भी मिलेगा और आपके जीवन में जो कार्य रुके हुए हैं, जो टारगेट अभी तक आपको अचीव नहीं हुए हैं, वह हासिल करने में इस वीडियो से आपको प्रेरणा मिलेगी। तो stay tune and meanwhile subscribe my channel, like this video, share the content and comment with the relevant question. So let's begin. तो हम जानते हैं कि प्रयत्नों की महत्ता कितनी बड़ी है। जीवन में अगर कुछ भी हासिल करना हो तो हमें प्रयत्न करने पड़ते हैं और प्रयत्न निरंतर करने पड़ते हैं। बहुत बार हम ऐसा देखते हैं कि हम प्रयत्न करना ही छोड़ देते हैं क्योंकि हमको यश मिलता नहीं, एक्सपेक्टेड जो यश जो है वो हमें समय पर मिलता नहीं है और हम बोर हो जाते हैं, यार क्या हो रहा है। और ऐसा होता है कि फिर हम आ, उसका जो प्रयत्न जो करने हैं वो छोड़ देते हैं। और मैं आपको बताना चाहता हूँ कि असल में उस वक्त आप यश के जो सक्सेस है उसके बहुत नज़दीक होते हैं, आप सक्सेस के बहुत नज़दीक होते हैं। अगर आप थोड़ा और ट्राई करते तो शायद आपको सक्सेस मिल जाता, लेकिन आप छोड़ देते हैं, प्रयत्न ही छोड़ देते हैं। आ, मैं आपको बता रहा था कि एक व्यक्ति था आ, जिसके पास एक खेत था और आ, उसके ओनरशिप में था वो, और वो उसमें खुदाई कर रहा था कि सोना निकले। खोदता गया, खोदता गया, खोदता गया, पर उसको वह सोना नहीं मिला। फिर भी वह खोदता गया, खोदता गया, खोदता गया, उसको सोना नहीं मिला। तो उसने सोचा कि उसके प्रयत्न बेकार है, कुछ फ़ायदा नहीं है, कुछ मिलेगा नहीं। और थोड़ा उसने खोद कर देखा कि फिर फिर भी उसको वो यश नहीं मिला। तो उसके बाद उसने वो प्रयत्न छोड़ दिया और खुदाई के लिए उसको बहुत धन लगा था, तो यह नुकसान वो सहन भी नहीं कर पाया, तो उसने वो खेत भी बेच दिया और उसने प्रयत्न छोड़ दिए। हो गए। जो जिस व्यक्ति ने वह खेत खरीदा और उसने भी देखा कि उसने भी किस्मत आजमानी चाहिए, तो वह भी खुदाई किया उसने और लगभग सौ मीटर के अंतर पर, सौ मीटर की उसने खुदाई की नहीं की, उसको सोना लग गया।
तो यह जब वो जो पहले वाला व्यक्ति था मालिक, उसको पता चला तो पागल हो गया। तो इस किस्से कहानी से हमें क्या समझता है? ये किस्सा सच हो या झूठ हो, इसमें मतलब नहीं। ये हमको ये सिखाता है कि आपको प्रयत्न छोड़ने नहीं चाहिए, प्रयत्न आपको आगे आगे करते रहने चाहिए। और बहुत बार ऐसा होता है कि आप सक्सेस के बहुत नज़दीक होते हैं, सक्सेस अब तक आपको मिला नहीं होता है, लेकिन सक्सेस के आप बहुत नज़दीक होते हैं, लेकिन आप बीच में छोड़ देते हैं, बीच में छोड़ देते हैं। और एक आपको मैं उदाहरण देता हूँ कि बाष्प का इंजन, जो बाष्प का इंजन था, यह एक ऐसा आविष्कार था कि आविष्कार के कारण पृथ्वी का इतिहास बदल गया, पृथ्वी का सब पॉलिटिक्स बदल गया, पृथ्वी का सब उद्यम का जगत बदल गया। ऐसा ये बाष्प का इंजन था। और इस बाष्प के इंजन का श्रेय, इसके आविष्कार का श्रेय जेम्स वॉट को दिया जाता है और देना भी चाहिए, क्योंकि उसने उसमें उसकी पूर्ण प्रतिभा, पूर्ण कल्पना शक्ति, पूर्ण प्रतिभा शक्ति का इस्तेमाल किया था। लेकिन मैं आपको बताना चाह रहा हूँ कि जेम्स वॉट के भी कई सालों पहले, हज़ारों सालों पहले, एक एग्जैक्ट बताऊँ तो क्रिस्त पूर्व दूसरी शताब्दी में ग्रीस में एक हीरो नाम का व्यक्ति था, हीरो कहते थे उसको, एक ग्रीक नाम है। तो उस व्यक्ति ने भी लगभग लगभग जैसा जेम्स वॉट ने इंजन बनाया था वैसा इंजन बना लिया था। वो उसके करीबी था, लेकिन उसने वह बीच में छोड़ दिया था, क्योंकि वो जो हीरो था एक तत्वचिंतक था और हरफन मौला था, वो बीच में छोड़ देता था। तो उसने वो प्रयत्न छोड़ दिया। तो इसलिए क्या हुआ, इसलिए दुनिया का बहुत नुकसान हुआ। जो जो आविष्कार यूरोप में लगा आगे जेम्स वाट के ज़माने में, रेनेसां के युग में, वो दो ढाई हज़ार साल पहले पहले लग चुका होता, और उसके कारण आज दुनिया दो ढाई हज़ार साल आगे होती है साइंटिफिक एडवांसमेंट में, और संस्कृति दो ढाई हज़ार साल आगे होती है आज। तो एक व्यक्ति के गलती के कारण, एक व्यक्ति के डिसकंटिन्यूटी के कारण हम सबको यह नुकसान उठाना पड़ रहा है। तो यही मैं कह रहा था कि आपके एफर्ट्स की जो कंटिन्यूटी है, आपके एफर्ट्स की जो कंटिन्यूटी है, that is what is more important. Okay, your efforts are important beyond doubt, but apart from that, with the consistency in your effort is what pays out. तो इसी के साथ इस वीडियो का हम अंत करेंगे। कमेंट करिए, लाइक करिए और शेयर करिए वीडियो।